हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैं इस समय दुबई में हूँ और इस वजह से मैंने काफ़ी दिनों से कोई वीडियो भी नहीं डाल पाया। मैं आज मेरा चौथा या पांचवा दिन है दुबई में, पर मैं अभी शनिवार को लाइव हुआ था Money is Nothing पर, तो उसमें कई लोगों ने क्वेश्चन पूछा और वैसे भी इंस्टाग्राम वगैरह पर लोग क्वेश्चन पूछते रहते हैं। तो उसमें से एक सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन का जवाब देना मैं चाहता हूँ और जिससे आप लोगों को भी काफ़ी फ़ायदा होगा, मतलब नुकसान से बच जाओगे आप, वो है Martingale strategy. Martingale strategy के बारे में बहुत सारे सवाल आते हैं और बहुत सारे लोगों को Martingale के बारे में नहीं मालूम है, स्ट्रेटजी के बारे में नहीं मालूम है, पर वो कर वही रहे होते हैं। तो मैंने ऑलरेडी पहले भी इसके ऊपर कई वीडियो बनाए हैं, पर मुझे लगा कि बीच-बीच में बनाते रहना पड़ेगा क्योंकि कुछ लोग पुराने वीडियो नहीं देखते हैं और फिर वही सवाल रिपीट करते हैं। और जिन वीडियोस से अगर आपका नुकसान रुक सकता है तो वो मुझे वैसे भी कुछ महीनों बाद दोबारा बनाने चाहिए, मैं बनाता भी रहता हूँ बीच-बीच में। तो Martingale strategy, Martingale क्या कहता है कि Martingale strategy को आप समझो, हमें Martingale के बारे में बायोग्राफी नहीं पढ़नी है, उसकी हिस्ट्री में नहीं जाना है। Martingale strategy किसको बोलते हैं? Martingale का ये कहना है कि जो नतीजा, जो रिजल्ट काफ़ी देर से नहीं आया है, मतलब अब उसका रिजल्ट आने की संभावनाएं बढ़ रही हैं, ये वो कहते हैं। जैसे मान लो आप एक सिक्का लेते हो, कॉइन एक रुपए का, और उसको हेड एंड टेल करते हो। अगर तीन बार हेड आया है, चार बार हेड आया है, तो Martingale कह रहा है कि अब टेल आने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि हमेशा हेड ही आएगा। तो हेड आएगा, कभी टेल आएगा, कभी दो बार हेड आएगा तो फिर टेल आएगा, कभी तीन बार हेड आएगा तो टेल आएगा, कभी चार या पांच बार आएगा तो अब तो पक्का टेल आएगा। तो Martingale ये कहता है कि जो रिजल्ट जित नहीं आया काफ़ी देर से, मतलब वो आने वाला है, और वो और जितना डिले हो रहा है वो और पक्का जल्द आने वाला है। पर आप ठंडे दिमाग से एक बात सोचो, सिक्के के दो पहलू है, एक हेड और एक टेल। आप उसको उछालते हो, टॉस करते हो, एक बार हेड आए, एक बार टेल आए, या पांच बार हेड आए, तो जब पांच बार हेड आता है तो क्या सिक्के को मालूम होता है कि मैं पांच बार हेड की तरफ गिरा हूं तो मुझे टेल की तरफ गिरना है? सिक्के को तो नहीं मतलब ना आपके उछालने वाले ऐसे टॉस करते हो आप, ऐसे अंगूठे को उछालने वाले को, अंगूठे को मतलब है कि अरे पांच बार हेड आ चुका है तो अब मुझे छठी बार टेल लाना है। ना अंगूठे को मालूम है इस बात का, ना मालूम पड़ सकता है, ना सिक्के को इस बात से कोई मतलब है। तो फिर कैसे डिसाइड होता है कि कितनी देर के बाद में हेड आया है तो कितनी देर बाद टेल आएगा, या अब एक बार हेड एक बार टेल आएगा, पांच बार हेड आ गया तो अब छठी बार तो पक्का टेल आएगा, अगर छठी बार भी नहीं आया तो सातवीं बार तो पक्का आएगा। ठंडे दिमाग से सोचो, ये सब निर्जीव चीजें हैं, इनमें से कोई कोई स्कैम नहीं है, कोई सिक्के के अंदर कोई चिप नहीं फिट है, कोई सिक्का कोई जिंदा व्यक्ति नहीं है कि जिसको मालूम है कि अरे मुझे दूसरा वाला भी रिजल्ट देना है, ऐसा नहीं है। ये केवल संभावनाओं के आधारित है।
तो सिक्के में आप कभी-कभी हेड एंड टेल खेलो, आपको मालूम पड़ेगा कभी-कभी पंद्रह पंद्रह बीस बीस बार भी एक ही रिजल्ट आएगा। वो क्या बोलते हैं आपको, पर ऐसा बहुत कम होगा। तो वो क्या बोलते हैं कि इसी को वो पॉजिटिव कैसे यूज करते हैं Martingale के फेवर में, इसी एग्जांपल को सिक्के वाले को, कि आप उछालो तो देखना बहुत दस या बारह बार के बाद तो पक्का आता ही आता है टेल, मतलब दूसरा रिजल्ट आएगा ही आएगा, चाहे टेल आ रहा है बारह बार तो हेड आएगा, हेड आ चुका है, मतलब जितना ज्यादा हो गया तो अब तो पक्का आएगा ही आएगा। अब इसका Gambling में मतलब समझो आप कैसे बर्बाद होते हो, Martingale strategy कैसे बर्बाद करती है। Martingale strategy कहती है कि जो भी जुए में नतीजा आ रहा है, अगर वो नतीजे, जुए में दो ही रिजल्ट होते हैं, कोई भी आप खेल लोगे तो वो रिजल्ट दो ही होंगे, चाहे आप अंदर बाहर खेलो, ब्लैक जैक खेलो या Roulette खेलो, तो वो जो भी रिजल्ट होते हैं वो दो ही होते हैं, या तो माइनस में या प्लस में, मतलब एक दूसरी फिफ्टी परसेंट जुए की साइड, फिफ्टी परसेंट आपकी साइड, तो दोनों में से एक ही रिजल्ट आएगा। जहां पर आपने बेट लगाई है, जिन भी चीज पर आपने बेट लगाई है, जिस किसी भी गेम में, तो उसके अपोजिट वाले पे आपने बेट नहीं लगाई है, इसका मतलब तो वही दोनों में से एक ही आएगा, या तो आपकी बेट आएगी या नहीं आएगी। तो Martingale ये कहता है कि जो भी रिजल्ट काफी देर से नहीं आया है उसके ऊपर लगाना शुरू कर दो, क्योंकि अब वो आएगा। और अगर अब यहां पर वो और कैसे गलत करता है, वो कहता है कि अगर मान लो, मैं रूले के हिसाब से समझाता हूं, आप इसको किसी भी गेम में फिट कर लेना कि रेड ब्लैक चल रहा है, पांच बार ब्लैक आया है तो छठी बार रेड आएगा, आप रेड पर हजार रुपए लगा दो। अगर छठी बार रेड नहीं आता है तो सातवीं बार तो पक्का रेड आएगा, तो आप इस बार दो हजार रुपए लगाओ। क्यों? क्योंकि इस बार हजार लगाओगे और हजार का हजार मिलेगा तो आपका तो पिछले वाले बेट का ही पैसा आया। पता नहीं ट्राइपॉड कैसे गिर गया, गिम्बल है ये, हाँ। तो वो ये कह रहा है कि अगर छह बार ब्लैक आया है तो सातवीं बार रेड आएगा, आप हजार रुपये लगा दो। वो नहीं आ रहा है तो दो हजार लगा दो, अभी भी नहीं आ रहा है तो छह हजार लगाओ, मतलब दो अभी का, एक पिछला तीन, और अब लगा दो तीन, उसका डबल कर दो, तो आपको क्या मिलेगा, अब की बार आएगा तो आपका पिछला हारा हुआ भी आ गया और पैसा भी प्रॉफिट ज्यादा आ गया, और इस बार तीन हजार के हिसाब से प्रॉफिट आएगा। अगर इस बार नहीं आया, मतलब पहले हजार लगाया वो चले गया, तो अब तो पक्का आएगा, तो इस बार दो हजार लगाओ, दो हजार भी चले गया तो अगली बार तीन हजार लगाओ। क्यों तीन हजार कि छह हजार लगाओ, क्योंकि तीन तो आपने लगाया ही था, अगर तीन लगा के तीन आएगा तो आपका ही गया हुआ वापस आया, तो प्रॉफिट कहाँ हुआ। तो वो कहता है कि इस बार जितना भी अमाउंट है उसका डबल लगा दो, मतलब दो और एक तीन हो गया तो तीन का छह लगा दो। अब अगर फिर भी नहीं आया तो छह हजार इस बार का, दो हजार तीन हजार पिछली बार का, नौ हजार, तो नौ हजार रुपये आपका अपना गया हुआ है, आप अट्ठारह हजार रुपये लगाओ।
क्योंकि नौ हज़ार का नौ हज़ार आएगा तो आपका गया हुआ ये वापस आएगा तो आपको प्रॉफिट नहीं होगा। और ऐसा करने पर आप दस में से आठ बार जीतते हो, दस में से आठ बार जीतते हो। पर एक बात ध्यान रखना कि जो भी एक या दो बार आप हारोगे ना, तो उस दिन आपने जितना पिछले महीनों में दिनों में कमाया होगा सब एक बार में चले जाएगा। क्योंकि रिजल्ट को नहीं पता, सिक्के को नहीं पता कि हेड कितनी बार आया, टेल कितनी बार आया। उसने तो गिरना है तो वो तो कभी कभी बीस बीस बार भी गिरेगा। मैंने खुद कितनी बार सत्रह बार एक ही कलर देखा है, अट्ठारह बार एक ही कलर देखा है, वो अंदर बाहर गेम में रिजल्ट मैंने बहुत लंबी लंबी एक ही बार में सीरीज देखी है। तो इसका कोई तुक नहीं है, ये एक तुक्के वाली गेम है, एक नेगेटिव गेम है। और Gambling में हमेशा Gambling के खिलाफ नहीं चलना होता है। ये Martingale हमें कहता है उसके खिलाफ चलो, कि जो भी वो रिजल्ट मार रहा है उसके अपोजिट चलो। अब सोचो कि किसी ने ये सोचा कि पांच बार एक ही कल एक ही नतीजा आया है तो दूसरा वाला नतीजा नहीं आया, मैं उस पर पैसा लगाता हूं, मतलब ब्लैक आया मैं रेड पर लगाता हूं, और तेरह चौदह बार वो सेम कलर मार गया। मैक्सिमम टाइम आपके पैसे खत्म हो जाएंगे, आपके सारे पैसे खत्म हो जाएंगे। मैंने बहुत बार ये तमाशा देखा है कसिनोज में। अगर सोचो कोई आदमी ईमानदारी से go with the flow, gambling के अपोजिट ना जाकर के Gambling के साथ चला होता, तो आराम आराम से अगर वो एक एक हजार रुपए भी लगा रहा होता या दस दस हजार भी लगा रहा होता, जो उसकी हैसियत है बेट लगाने की, और अगर उसने पांच या छह बार के बाद भी शुरू किया तो रेलगाड़ी शुरू हो गई उसकी। तेरह चौदह बार उसकी बेट, सात आठ बार उसकी बेट आ जाएगी अगर तेरह चौदह बार भी नंबर आया, और कई बार तो अट्ठारह बार बीस बार भी आता है। और मैं आपको एक चीज और बताऊं, डबल नहीं करना चाहिए बेट में। आप ये सोचो कि अगर आपको लग रहा है कि एक ही नतीजा रिपीट होगा और आप उसी के ऊपर लगाए जा रहे हो पर अमाउंट डबल नहीं कर रहे हो, तो अगर तीन चार बार भी आ गया ना तो भी आपको प्रॉफिट देके जाएगा, क्योंकि आखिरी वाली बेट आपकी जाएगी। पर अगर आप डबल करते रहे और आखिरी वाली बेट एक बार तो जाएगी, तो जब भी जाएगी टोटल सारी बेट का पैसा ले जाएगी। इसलिए डबल नहीं करना है। डबल कब करना है वो मैं आपको किसी अगले सेपरेट वीडियो में बताऊंगा कि अपनी बेट को कब डबल करना चाहिए और कितनी बार डबल करना चाहिए। पर Martingale strategy को आप समझ लो कि Martingale ये कहता है कि जो नतीजा अभी तक नहीं आया है जुए में, मतलब वो आने वाला है, उसके ऊपर पैसा लगाओ। अगर वो उस बार नहीं आया है तो अगली बार आने की उसकी संभावना बढ़ जाती है, फिर नहीं आया तो उसके बाद और बढ़ जाती है, और उसके बाद जैसे जैसे वो और नहीं आता है उसका आने की संभावनाएं लगातार बढ़ती रहती हैं। इसलिए आप उस पर पैसा बढ़ाते चले जाओ और आदमी उसमें दस में से आठ नौ बार जीतता है, पर एक बार भी जब हारता है तो उसका पैसा आखिरी पैसा तक खत्म कर देता है Martingale. तो Martingale strategy को वो लोग जरूर सपोर्ट करते हैं जिनको अभी वो झटका नहीं लगा। Martingale strategy लूडो के अंदर सांप सीढ़ी के अंदर वो 99 वाला सांप है कि आप आराम से खेल रहे हो, जीत रहे हो, सीढ़ियां चढ़ रहे हो, 99 नंबर पर वो काटेगा तो सारा गेम का सीधा नीचे आके गिरोगे। तो Martingale strategy से बचो, मेरा एक ये आपको सजेशन है। बाकी आप लोग खुद समझदार हो, जुआ छोड़ दो तो अच्छा है, क्योंकि जुए में एंड रिजल्ट जीरो ही होना होता है। जो मर्जी तरकीब लगा लो, ओवरऑल आप हारोगे ही हारोगे, लास्ट में माइनस ही रहोगे। तो मैं फिर ये चीजें क्यों बता रहा हूं, मैं ये सिर्फ इसलिए बता रहा हूं और उन्हीं लोगों को बता रहा हूं जो ऑलरेडी फंस चुके हैं, जुआ छोड़ नहीं पा रहे हैं, तो कम से कम गलत स्ट्रेटेजी से बहुत ज्यादा पैसा ना हारे या जल्दी ना बर्बाद हो, क्योंकि अगर वो धीरे धीरे हारेंगे या अगर थोड़ा बहुत बचे रहेंगे तो देर सवेर संभावना है कि उनको अकल आएगी और वो जुए से निकल पाएंगे। अब कोई आदमी जुआ नहीं छोड़ पा रहा है तो उसको गलत स्ट्रेटेजीज के सहारे जल्दी बर्बाद होने थोड़ी छोड़ सकते हैं। अगर मुझे कोई तरीका पता है, मुझे से मैं Martingale strategy को सपोर्ट नहीं करता हूं, मैं कंपाउंडिंग को सपोर्ट नहीं करता हूं, मैं बड़े पैसे से छोटा पैसा बनाने को सपोर्ट नहीं करता हूं। अगर आप इन तरकीबों को अपनाओगे तो आप बहुत तेजी से बहुत ज्यादा पैसा हारोगे। मेरे तरीकों से आप कभी भी बड़ा अमाउंट नहीं जीत सकते, पर यह भी गारंटी है कि आप कभी भी बड़ा अमाउंट नहीं जीत सकते, बल्कि छोटा छोटा विन ही करोगे आप। जिनको जल्दी बड़ा बनना है, जिनको जल्दी अमीर बनना है, जिनको बहुत इजी मनी चाहिए, लालच है, वो लोग जुए में बर्बाद होते हैं, उनको जुआ नहीं खेलना चाहिए और जुआ किसी को भी नहीं खेलना चाहिए। बाकी आप लोगों की मर्जी। Okay, good bye, thank you. अगले वीडियो में हम किसी और मुद्दे पर बात करेंगे, किसी और टॉपिक पर। Okay, good bye.